आपको टेक्स्ट प्रिंट करा के दिखाना है एक कॉलम के अंदर। अब यहाँ पे आपको एक टेक्स्ट, आपको चैलेंज है कि आप एक जो टेक्स्ट प्रिंट करा के दिखाओ। तो अब हम वही सीखने वाले हैं इस लैब के अंदर कि क्या जो डेटा टाइप्स है वो मैटर, क्योंकि आपने अगर मतलब टेबल कभी बनाए होंगे एसक्यूएल में तो आपने उसमें डेटा टाइप सेट करने पड़ते हैं कि where char char date time, इस टाइप के वहाँ पे सेट करने पड़ते हैं डेटा डेटा टाइप्स। तो वो अब हम सीखेंगे कि क्या वो मैटर करते हैं नहीं करते। तो ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। So product category corporate gifts में मान लो फॉर एग्जांपल चलते हैं, फूड ड्रिंक्स पे क्लिक कर देते हैं, वापस चलते हैं proxy send to repeater. Now अब हम सेम काम करते हैं और हमारा क्या टास्क है, हमारे को ना शायद एक स्ट्रिंग प्रिंट करवानी है जो कि इसने दी होगी हमारे को। हमारे को ये वाली जो स्ट्रिंग है ये स्ट्रिंग प्रिंट करवानी है यहाँ पे, ठीक है, यानी कि डेटाबेस के अंदर से रिट्रीव होनी चाहिए। तो अब हम ये देखते हैं कैसे करवा सकते हैं। जैसे हेलो प्रिंट कराते हैं, हेलो की जगह ये प्रिंट करवानी है, इतना सिंपल सा टास्क दिया है तुम्हारे को, ठीक है। ये वाली स्ट्रिंग हम यहाँ लिख लेते हैं अभी के लिए, यूनियन सेलेक्ट। तो यूनियन सबसे पहले तो हम पता लगाते हैं नंबर ऑफ कॉलम्स कितने हैं ना, ऑर्डर बाय से पता लगाते हैं, ऑर्डर बाय वन, और यहाँ ये दे देते हैं वन काम कर गया, टू हंड्रेड आया, ऑर्डर बाय टू दे देते हैं, टू हंड्रेड आया, ऑर्डर बाय थ्री दे देते हैं, अरे क्या बात है, इस पर भी टू हंड्रेड फोर दे देते हैं, इस पे फाइव हंड्रेड। तो टोटल नंबर ऑफ कॉलम्स जो बैकएंड में रिट्रीव हो रहे हैं वो थ्री है, समझ गए इस बात को, ठीक है। So let's start by writing our query, union select, ठीक है, और यहाँ पे हम दे देते हैं ये ये स्ट्रिंग हमारे को प्रिंट करानी है, नल कॉमा नल, ठीक है, और इसको यहाँ पे हम क्या काम कर देते हैं, यूआरएल एनकोड मार देते हैं। तो सही है, हमने तीन कॉलम देने थे, तीनों कॉलम दे दिए, यूनियन सेलेक्ट और ये स्ट्रिंग प्रिंट करा दी नल कॉमा नल, कोई गलती तो नहीं है इसमें, ठीक है। अब इसको सेंड करते हैं, यहाँ पे 500 आया जबकि नहीं आना चाहिए था, ठीक है, लेकिन 500 आया। क्वेरी बिल्कुल सही थी, सब कुछ बिल्कुल सही था, लेकिन हमारे को 500 आया। क्यों आया? देखो, जो फर्स्ट, जरूरी नहीं है कि जो फर्स्ट कॉलम रिट्रीव, एक और यूनियन की एक खासियत है कि मान लो अगर वो ऐसे समझाता हूं मैं, यूनियन की ना एक और खासियत है, यूनियन में ना बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस है। जैसे यूनियन की तुमने अभी तक एक चीज, एक रूल सीखा था कि नंबर ऑफ कॉलम्स, अगर यहाँ पे एक सेलेक्ट स्टेटमेंट है, select dot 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 something union select dot dot dot, यहाँ पे हमने कोई क्वेरी दी है, तो यूनियन की एक खासियत है नंबर ऑफ कॉलम्स इस सेलेक्ट स्टेटमेंट में जितने होंगे उतने ही इसमें होंगे, प्लस इस सेलेक्ट स्टेटमेंट में जो भी कॉलम्स रिट्रीव हो रहे हैं, लेट से Let's say for example phone number phone number phone number comma phone number comma name comma date ये रिट्रीव हो रहे हैं। तो इसका टाइप होगा इंटीजर करेक्ट इसका टाइप होगा वेर कैर ठीक है? और इसका टाइप होगा वेर कैर मतलब स्ट्रिंग मान लो एक तरीके से, और इसका टाइप होगा डेट तो जो ये सेलेक्ट स्टेटमेंट है ना, इसके भी तीनों चीज़ें सेम ही फॉर्मेट को यूज़ कर पाएँगी। तो इसकी जो सेलेक्ट स्टेटमेंट में आप तीन ही चीज़ें, आपको ही पता है कि तीन चीज़ें रिट्रीव करानी है। तो जो भी तीन चीज़ें आप रिट्रीव कराओगे, वो तीनों की तीनों चीज़ें सेम डेटा टाइप ही कैरी कर सकती है। तो यहाँ पे अगर phone number integer data type है तो पहली चीज़ जो सेलेक्ट स्टेटमेंट कराओगे, वो यहाँ पे क्या होनी चाहिए? आइदर या तो नंबर होना चाहिए कोई, जैसे आप यहाँ पे लिख सकते हो वन ठीक है? अगर यहाँ नंबर है तो आप खाली वन रिट्रीव करा सकते हो वन क्योंकि वन भी एक नंबर है। फिर यहाँ नेम तो यहाँ पे आपको स्ट्रिंग दे सकते हो, जैसे हेलो और यहाँ पे आप कोई डेट दे सकते हो, जैसे जो भी आपको एक डेट देनी है जो भी आपकी मतलब फॉर्मेट है डेट का, वो वो यहाँ पे आपको देनी यही काम करेगा। अगर आप सोचो कि मैं हेलो को यहाँ करा दूँ तो ऐसा काम नहीं करेगा, हेलो यहाँ पे काम नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि यहाँ पे जो डेटा टाइप है इंटीजर है तो यहाँ पे भी यही होना चाहिए, ये कंपलसरी रूल होता है। यहाँ पे आप नल भी करा सकते हो, ठीक है? नल का कोई डेटा टाइप नहीं होता तो नल सब में काम करता है तो आप नल भी दे सकते हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। इतना क्लियर हो गया सबको? तो अब हमारे को पता है कि पहले में काम नहीं करा, इस वाले में काम नहीं करा तो ऐसा हो सकता है अगर हम एज्यूम करें कि बैकएंड में या तो इंटीजर डेटा टाइप हो या डेट डेट हो या कोई और डेटा टाइप हो जो स्ट्रिंग को सपोर्ट नहीं करता, ठीक है? तो मैं क्या काम कर सकता हूँ, इसको हटा के यहाँ पे क्या दे सकता हूँ, नल, और यहाँ पे स्ट्रिंग ट्राई कर सकते हैं, सेंड करके देखते हैं काम कर रहा है, और यहाँ 200 आ गया। अब मैं इस स्ट्रिंग को यहाँ सर्च करके देखता हूँ तो ये स्ट्रिंग यहाँ पे प्रिंट हो गई, इसका मतलब हमारी जो लैब थी वो सॉल्व हो गई, ठीक है। और यही हम ट्राई करते हैं एक बार, एक मिनट देख रहा हूँ जीत गांगुली में, यही यहाँ पे हम ट्राई करते हैं और यहाँ पे नल ट्राई करते हैं कि ये काम करेगा या नहीं करेगा, क्या तीसरी वाली में स्ट्रिंग सपोर्टेड है या नहीं है। तो यहाँ पे 500 यानी कि सिर्फ सेकंड वाली जो है वो वेरकैर या कैर टाइप की होगी, बाकी जितनी भी है ये सारी डेट, इंटीजर या कोई और थर्ड कैटेगरी टाइप की होगी। तो डेटा टाइप मैटर करता है एसक्यूएल में। तो कई बार अगर आप सब कुछ क्वेरी सही लिख रहे हो और लेकिन आपका चीज प्रिंट नहीं हो रही है तो ऐसा हो सकता है कि वो जो डेटा टाइप है वो सपोर्ट ही ना करता हो, है ना, तो वो आपको चेक करना पड़ेगा। अब अगर फॉर एग्जांपल लेट्स से अगर अभी हम पे थोड़ा टाइम है तो हम एक और चीज चेक कर सकते हैं, अगर आप चाहो कि क्या ये जो नल है क्या यहाँ पे बैकएंड में इंटीजर यूज हो रहा है, तो आप यहाँ पे वन ट्राई कर सकते हो, वन। तो अगर वन में भी एरर आ रहा है तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि वो सपोर्टेड नहीं है, इंटीजर सपोर्टेड नहीं है, इंटीजर के अलावा यहाँ पे कोई और डेटा टाइप यूज हो रहा है, तो वो भी आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो एक चीज, ठीक है। तो ट्राई करते हैं, वन को प्रिंट कराने है कि एरर आ रहा है, टू हंड्रेड आया, यानी कि यहाँ पे क्या है बैकएंड में जो सबसे पहला कॉलम फेच हो रहा है वो इंटीजर डेटा टाइप है। और इस पे भी ट्राई कर सकते हो, यहाँ पे आप टू ट्राई कर सकते हो चेक करने के लिए, टू हंड्रेड आया, यानी कि ये दोनों इंटीजर हैं और ये दोनों वेर केयर है, आपको इससे पता चल गया। अगर आपको कोई इंटीजर वैल्यू कभी प्रिंट करानी हो, लेट सपोज़ आपको पता चलता है कि फ़ोन नंबर है, बैकएंड में फ़ोन नंबर भी स्टोर हो रहे हैं, तो आपको अगर फ़ोन नंबर प्रिंट कराना है तो ज़रूरी नहीं है आपको सेकंड कॉलम ही यूज़ करना है, आप ये वाला कॉलम भी यूज़ कर सकते हो क्योंकि ये इंटीजर सपोर्ट करता है। क्लियर हो गया इतना, है ना?